राम राम, मैं pandit sk mishra. सामान चोरी हो गया, सामान कहाँ पे है? प्रायः अनेकों माताओं बहनों का, भाइयों का प्रश्न आता है, पंडित जी जरा बता दीजिए कि मेरा सामान कहाँ पे है। सबकी कॉल को अटेंड कर पाना मुश्किल सा है, लेकिन मैं आपको इस video के माध्यम से एक ऐसी सरलतम विधि का चर्चा करने वाला हूं जिसके माध्यम से आप स्वयं, जी हां, आप स्वयं यह तय कर पाएंगे कि हमारा जो सामान चोरी हो गया है एग्जिट वो कहां पे है। अगर आप लोग को ज्योतिष की जानकारी नहीं भी है तो भी कोई बहुत घबराने की बात नहीं है। मैं ऐसी सरलतम विधि का प्रयोग कर रहा हूं जिससे कोई भी यह पता लगा सकता है। आपको अपने प्ले स्टोर में जा करके क्विक ज्योतिष एक ऐप्स आता है, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा, जिससे प्रश्न कुंडली तैयार हो जाए, या पंचांग अगर देखने आता है तो भी अच्छी बात है। लेकिन प्रायः हर व्यक्ति आजकल एंड्रॉयड फोन, मोबाइल फोन का प्रयोग लोग कर रहे हैं। उसमें आप जाके क्विक ज्योतिष Q U I C K J Y O T I S H download कर लीजिए। अब जब प्रश्न कुंडली आपके सामने आ जाए तो क्या करना है, मैं आप लोग को अपने व्हाइट बोर्ड पर लेके चल रहा हूं। video को बिना स्किप किए हुए ध्यान से देखने का, सुनने का और समझने का प्रयास करें। चोरी का सामान कहाँ है, आप व्हाइट बोर्ड को देख रहे हैं। हमें फोकस लग्न पर करना है, हम इसको लग्न करते हैं और इसी को हम प्रथम भाव भी कहते हैं। यहां पर संख्या क्या है, हमें उस पर ध्यान देना है। अगर यहां पर वन लिखा है अर्थात मेष लग्न है तो चोरी का सामान भूमिगत है, जमीन के अंदर हो गया। और यदि यहां पर दो अंक आए, दो अंक लिखा मिले अर्थात वृष लग्न है तो गौशाला में। और यदि तीन अंक यहां पर लिखा हो अर्थात मिथुन लग्न हो तो नृत्य, संगीत या मनोरंजन के स्थान में। और यदि यहां पर कर्क लग्न अर्थात यहां पर फोर अंक लिखा हो तो जल के समीप में गड़ा होता है। और यदि यहां पर सिंह लग्न अर्थात फाइव लिखा हो तो जंगल में वृक्ष के नीचे। और यदि यहां पर कन्या लग्न हो अर्थात सिक्स अंक लिखा हो तो रसोई घर या सोने के कमरे में।
सामान होता है। और यदि यहाँ पर तुला लग्न अर्थात सेवन अंक लिखा हो तो दुकान या गोदाम में। और यदि यहाँ पर वृश्चिक राशि हो अर्थात एट लिखा हो तो चोरी का सामान किसी पात्र में जमीन में गाड़ दिया होता है। और यदि धनु लग्न अर्थात नाइन अंक यहां लिखा है तो जंगल में सामान है। और यदि यहां पर मकर लग्न हो अर्थात वन जीरो यहां पर टेन लिखा हो तो जलाशय के निकट। और यदि यहां पर कुंभ लग्न हो अर्थात इलेवन अंक लिखा हो तो प्याऊ में। और यदि यहां पर मीन लग्न हो अर्थात ट्वेल्व अंक लिखा हो तो जंगल का सामान मंदिर, कुआं या तालाब के समीप होता है। एक बार जरा पूरा ध्यान से समझ लें। अगर यहाँ पर वन लिखा हो, लग्न में वन आए तो सामान भूमिगत होता है, जमीन के अंदर कहीं होता है। यदि यहाँ पर दो अंक लिखा हो, लग्न में दो अंक लिखा हो तो गौशाला में, तीन अंक लिखा हो लग्न में तो नृत्य संगीत या मनोरंजन के स्थान में। और यहाँ पर चार अंक लिखा हो तो जल के समीप गड़ा होता है। यदि अंक पांच लिखा हो तो जंगल में वृक्ष के नीचे। और यदि यहाँ पर सिक्स अंक लिखा हो अर्थात लग्न में छह यहाँ पर अंक लिखा हो तो रसोई घर या सोने के कमरे में। यदि यहाँ पर सेवन अंक लिखा हो अर्थात तुला लग्न हो तो दुकान या गोदाम में। और यहाँ पर अंक एट लिखा हो अर्थात वृश्चिक लग्न हो तो चोरी का सामान किसी पात्र में जमीन में गाड़ा जमीन में गाड़ दिया होता है। और यदि यहाँ पर नाइन अंक लिखा हो अर्थात धनु लग्न हो तो जंगल में। और यदि यहाँ पर वन जीरो अर्थात टेन लिखा हो मकर लग्न हो तो जलाशय के निकट। और यदि यहाँ कुंभ लग्न हो अर्थात इलेवन लिखा हो तो प्याऊ में। और मीन लग्न अर्थात यहाँ पर ट्वेल्व लिखा हो तो जंगल का सामान मंदिर, कुआं या तालाब के समीप होता है। मैंने यहाँ भली भांति आप लोग को समझाने का प्रयास किया है, आशा है आप लोग को समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके जीवन में ऐसी कोई समस्या है जिससे आप पीड़ित हैं, परेशान हैं, तो निराश होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। अपना तुरंत का खींचा फोटो, डेट ऑफ बर्थ का डिटेल, हस्तरेखा का फोटो हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मैं आप लोग की Energy को रीड करके, कुंडली को रीड करके, हस्तरेखा को रीड करके आप लोग का उचित मार्गदर्शन करूंगा। और आवश्यकता पड़ी तो यंत्रों के माध्यम से, तंत्रों के माध्यम से, मंत्रों के माध्यम से, वो अन्य भारतीय विद्याओं, वो अन्य साधनाओं के माध्यम से आप लोग का उचित समाधान भी करूंगा। हमारी भारतीय विद्याओं में, भारतीय साधनाओं में इतनी क्षमता है, इतनी दिव्यता है, इतनी भव्यता है कि वह विश्व की समस्त समस्याओं का समाधान पल भर में, क्षण भर में कर सकती है। और आप सभी हमारे माध्यम से अपने घर बैठे अपने सभी प्रकार की आर्थिक समस्या, मानसिक समस्या और शारीरिक समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद। राम राम।